दिल्ली के कोचिंग में हादसा होता है और उस हादसे के शिकार में फंस जाते हैं तीन युवा और उसके बाद कहीं ना कहीं पूरा देश का माहौल अलग हो जाता है, जहां पे कोचिंग सेंटर की जांच शुरू हो जाती है। देश में जितने भी युवा हैं वो आके सड़कों पे बवाल भी काटना शुरू कर देते हैं और इसी बीच ये खबर आती है कि Khan Sir के कोचिंग में ताला लग गया। लेकिन इसके पीछे की पूरी कहानी क्या है और इतने ज्यादा लोकप्रिय Khan Sir के कोचिंग में ताला लगना, इसके ऊपर क्या सच्चाई है, इन सब बातों से मैं आपको रूबरू कराऊंगा। लेकिन उससे पहले मेरा नाम है रजत और आप देख रहे हैं Janta Junction. Khan Sir की लोकप्रियता किसी से छुपी नहीं है और bihar ही नहीं बल्कि पूरे देश में Khan Sir के बारे में जो बातें होती हैं, जो चर्चाएं होती हैं, वो काफी अलग है। Khan Sir इसलिए भी जाने जाते हैं क्योंकि वो जितने भी गरीब छात्र आते हैं उनको आधे दाम में या बिल्कुल फ्री में पढ़ाई भी प्रोवाइड करवाते हैं और इसी वजह से Khan Sir की लोकप्रियता जो है वो बहुत ज्यादा है। ऊपर से उनके जो पढ़ाने का अंदाज है वो भी काफी अलग है और बच्चे काफी इस बात से अट्रैक्ट भी होते हैं और बच्चे जो है उनके यहाँ एक बच्चों का हुजूम देखने को मिलता है। एक बच्चों का एक तरीके से देखा जाता है कि कितने सारे बच्चे जो हैं वो Khan Sir के कोचिंग में जाना चाहते हैं और कई बार ऐसा भी होता है कि उनको एडमिशन नहीं मिलता क्योंकि सीट ऑलवेज फुल ही बताता है। लेकिन इसी बीच एक खबर आती है कि एसडीएम साहब जो है वो Khan Sir के कोचिंग में पहुंचते हैं और Khan Sir के कोचिंग में पहुंच के Khan Sir की कोचिंग की जांच पड़ताल शुरू कर देते हैं। मतलब दिल्ली वाले हादसे के बाद जो प्रशासन है वो अलर्ट मोड पे बैठ जाती है। Bihar ही नहीं बल्कि कई स्टेट की पुलिस जो है अपने अपने जगह के कोचिंग संस्थानों की जांच छानबीन जो है वो शुरू कर देती है और सुरक्षा की दृष्टि से ये देखा जाना शुरू होता है कि क्या ये जो कोचिंग संस्थान है वो ठीक है या नहीं। और इसी बीच जो Patna SDM है श्रीकांत कुंडली खांडेकर, वो पहुंच जाते हैं Khan Sir के कोचिंग में। Khan Sir के कोचिंग में जाके बातचीत होती है और उसके बाद Khan Sir के कोचिंग में ताला लटक जाता है और कुछ लोग ये अफवाह फैलाते हैं कि Khan Sir के कोचिंग में प्रशासन द्वारा ताला लगाया गया है। जिसके बाद अब जब एसडीएम साहब से बात होती है तो एसडीएम साहब कहते हैं जी बिल्कुल नहीं, हमने कोई ताला Khan Sir के कोचिंग में नहीं लगाया है। दरअसल बात यह है कि हमने जाके कुछ जो सिक्योरिटी की जो भी चीजें हैं उसकी मांग की है, जो भी कागजात हैं उसे दिखाने की मांग की है और Khan Sir ने कुछ दिन का मुहल्लत लिया है, कुछ दिन के लिए टाइम मांगा है और शायद उन्होंने ही ताला लगवाया होगा। मतलब प्रशासन के द्वारा Khan Sir के कोचिंग पे कोई ताला नहीं लगाया गया है। तो ये जो अफवाह बार-बार आ रहा था कि Khan Sir के कोचिंग पे ताला लटका दिया गया है, Khan Sir के कोचिंग ने बाकी सारी जिम्मेदारियों को फॉलो नहीं किया है और इसी वजह से प्रशासन ने जाके ताला लटका दिया है। जबकि अगर एसडीएम की बात माने तो उन्होंने बताया कि Khan Sir ने कुछ वक्त लिया है, कुछ मोहलत लिया है, कुछ टाइम लिया है और बताया है कि कुछ दिन में आपके जितने भी कागजात हैं वो आप तक पहुंचा दिए जाएंगे और तब तक के लिए मैं अपना कोचिंग जो है वो बंद करता हूं। और उन्होंने खुद से ही कोचिंग जो है, कोचिंग संस्थान अपना अभी बंद कर दिया है और जब तक वो कागजात जुटा के पहुंचाते हैं उसके बाद एक बार फिर से कोचिंग जो है वो शुरू किया जाएगा। अब आप समझ जाइए कि किन किन रूल्स को फॉलो करना पड़ेगा इन तमाम कोचिंग सेंटर को, तब जाके कोचिंग उनका चलना जो है वो पटना या फिर bihar में कहीं संभव हो पाएगा। तो सबसे पहला है कि अलग एंट्री गेट होना चाहिए, उसके बाद अलग एग्जिट गेट भी होना चाहिए, मतलब दो गेट होना चाहिए जो अलग-अलग हो। इसके अलावा है फायर का जो एनओसी है वो होना चाहिए और फायर इक्विपमेंट भी कोचिंग में होना चाहिए। उसके बाद जो है रजिस्ट्रेशन होना सबसे ज्यादा जरूरी है, यानी रजिस्ट्रेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आप कोचिंग संस्थान चलाते हैं तो आपके पास कोचिंग का रजिस्ट्रेशन होना जो है वो बहुत ज्यादा जरूरी है। और कोचिंग के रजिस्ट्रेशन के मामले में Patna DM ने भी कहा है कि इधर से भी कई सारे रजिस्ट्रेशन जो है वो पेंडिंग पड़े हुए हैं, तो हमने भी ये कोशिश किया है कि जल्दी से जल्दी जो पेंडिंग पड़े रजिस्ट्रेशन है उनको हम लोग जो है मंजूरी दे दे। मतलब कई लोगों ने कोचिंग सेंटर में कोचिंग सेंटर खोलने के लिए रजिस्ट्रेशन अप्लाई किया था, लेकिन वो एप्लीकेशन जो है अभी तक अप्रूवल नहीं किया गया था और वो जो है अप्रूवल करने की अब बात डीएम साहब ने भी बता दी है। तो आप अब समझ सकते हैं कि सबसे पहले जो Khan Sir के ऊपर ये बात चल रहा था कि Khan Sir के कोचिंग में प्रशासन ने ताला लगा दिया, इस बात से सच का कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि Khan Sir के कोचिंग में जो है प्रशासन ने नहीं, Khan Sir ने खुद ताला लगाया था और वजह यह था कि वो बाकी जो भी चीजें हैं उसको फुलफिल करना चाहते हैं और उसके बाद वो अपनी कोचिंग जो है वो फिर से एक बार जारी करेंगे। बाकी इस खबर को लेके, इस जानकारी को लेके, Khan Sir को लेके आपके मन में क्या कुछ है कमेंट कीजिए और अपना राय हम तक पहुंचा दीजिए। बाकी आप देख रहे हैं Janta Junction और मेरा नाम रजत है।